Hello student, आज के हमारे लेक्चर में है theorem related to self adjoint operator. ठीक है, ये फर्स्ट थियरम है ऑफ self adjoint operator की। ठीक है, अब हम इसमें इसकी सबसे पहले स्टेटमेंट समझेंगे, फिर then इसका प्रूफ करेंगे। सबसे पहले क्या है कि ए वन और A two self adjoint operator है हिल्बर्ट स्पेस में। हमारे पास ए वन और ए टू दो self adjoint operator है हिल्बर्ट स्पेस में, तो मुझे प्रूफ करना then तब their product, मतलब उन दोनों सेल्फ एडजॉइंट ऑपरेटर्स की जो प्रोडक्ट है वो भी सेल्फ एडजॉइंट होगी if and only if, जब उसके मतलब वे दोनों एक दूसरे के साथ क्या करें, कॉम्यूट करें। कहने का मतलब क्या है, हमारे पास ये स्टेटमेंट क्या है। सबसे पहले तो यहाँ पे बेटा if and only if का आ गया, तो if and only if देखते ही समझ जाना चाहिए कि इसके दो पार्ट बनेंगे, first part and second part. Clear. अब इसमें हमें गिवन है कि A one A two self adjoint operator है, हमें प्रूफ करना है कि उनकी जो प्रोडक्ट है वो भी self adjoint operator होगी। कब, जब वो एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, कॉम्यूट करेंगे। क्लियर। तो सबसे पहले पार्ट में मैं ये लेके चलूंगी कि उनकी प्रोडक्ट क्या है, self adjoint operator है, और मैं प्रूफ कर दूंगी कि वो एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, कॉम्यूट करते हैं। सेकंड पार्ट में मैं लेके चलूंगी ये कॉम्यूट कर रहे हैं, then proof कर दूंगी कि वो क्या होंगे, self adjoint operator होंगे। क्लियर। तो सबसे पहले हम लिखेंगे given that, given that A one and A two are self adjoint operator. A one और ए टू मेरे पास सेल्फ एडजॉइंट ऑपरेटर्स हैं ऑन हिल्बर्ट स्पेस। अगर वो self adjoint operator हैं हिल्बर्ट स्पेस में, then तब बाय डेफिनेशन आप क्या लिख सकते हो, किसकी डेफिनेशन से, by definition of self adjoint operator आप क्या लिख सकते हो कि उस ऑपरेटर का एडजॉइंट उसी के इक्वल होगा। क्लियर। ये है हमें गिवन कि A one A two self adjoint operator है हिल्बर्ट स्पेस में, तो उसका एडजॉइंट उसी के equal. Clear, this is equation number first, ये हमें गिवन है। अब हमें पार्ट जो प्रूफ करने हैं वो if and only if वाले केस है कि उनकी प्रोडक्ट self adjoint होगी अगर वो एक, एक मतलब एक दूसरे के साथ कॉम्यूट करेंगे, अगर एक दूसरे के साथ कॉम्यूट कर रहे हैं तो वो सेल्फ एडजॉइंट होंगे। तो हम सबसे पहले लेके चलेंगे पार्ट वन। हम कर लेते हैं सपोज, सपोज कर लेते हैं सपोज that कि A one A two is self adjoint, कि उनकी जो प्रोडक्ट है वो हमारे पास क्या है, self adjoint है। तो हमें प्रूफ क्या करना पड़ेगा, दिस, कि वे एक दूसरे के साथ कॉम्यूट करें। तो we will prove, we will prove that कि A one A two equal to A two A one, कि वो एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, कॉम्यूट करें। क्लियर, ये हमें प्रूफ करना है। यहाँ पे बेटा ए टू, ठीक है, ये चीज हमें प्रूफ करनी है बेटा। यहाँ तक कोई डाउट? क्लियर? हमें गिवन है, बाय डेफिनेशन लिख दिया, self adjoint है तो उनका एडजॉइंट उन्हीं के इक्वल होगा। हम सपोज करके चलते हैं फर्स्ट पार्ट में कि self adjoint है, प्रूफ करना हमें ये। अब बेटा since A one A two is self adjoint, हम मान के चल रहे हैं ना ये कि ये self adjoint है। अगर ये self adjoint है देन तब by definition of self adjoint ये क्या, इसी का एडजॉइंट इसके इक्वल होगा। क्लियर? यही तो करते आ रहे हैं। Self adjoint का मतलब क्या होता है कि उसका एडजॉइंट उसी के इक्वल। अब मेरे पास यहाँ पे A one A two self adjoint है, तो ए वन ए टू का एडजॉइंट जो होगा वो उसी के इक्वल आ जाएगा by definition of self adjoint. Clear है? यहाँ पे सिंगल था, यहाँ पे हमारे पास जो ऑपरेटर है वो ए वन ए टू दोनों की प्रोडक्ट है। अगर वो self adjoint है तो उसका एडजॉइंट उसी के इक्वल। क्लियर? अब बेटा मैंने आपको एक एडजॉइंट में कंडीशन प्रॉपर्टी बताई थी, मैं ऊपर का ये रफ कर देती हूँ। ठीक है, एक चीज बताई थी मैंने कि मेरे पास टी वन टी टू दो ऑपरेटर हैं। एक मिनट, मेरे पास टी वन टी टू दो ऑपरेटर, अगर मैं उनका एडजॉइंट लेती हूँ तो वो ओपन होके इस तरीके से आ जाते हैं। कैसे? कि इस ब्रैकेट के अंदर वो ऐसे हैं, जब बाहर जाएँगे तो ऐसे। ठीक है, टी वन टी टू का एडजॉइंट अगर हम लेते हैं तो वो इक्वल टू रिवर्स हो जाते हैं, अपोजिट हो जाते हैं। टी वन टी टू का हो जाता है टी टू टी वन और स्टार लग जाता है। क्लियर? तो बेटा ये कुछ ऐसे ही दिख रहा है हमें, बट यहाँ पे क्या टी वन की जगह क्या ए वन और टी टू की जगह क्या ए टू, तो यहाँ पे हो जाएगा reverse A two A one और एडजॉइंट एज इट इज। कोई डाउट? क्लियर? ठीक है, अब देखो बेटा, ए टू का एडजॉइंट किसके इक्वल है, ए टू के, तो इसकी ए टू के एडजॉइंट की जगह मैं लिख सकती हूँ ए टू। कोई डाउट बेटा? ए टू ये चीज आ गई, ए टू इसकी वैल्यू देखो ए टू के इक्वल रख दिया। अब इसकी वैल्यू देखो A one star, A one star की value A one equal to किसके चल रहा है, ए वन ए टू। तो यही तो हमें प्रूफ करना था। क्लियर? हम लेके चले कि वो Self Adjoint है, Self Adjoint है तो ये अपने ही एडजॉइंट के इक्वल होगा। ठीक है, इसको हमने ओपन किया, ठीक है, पहले बाद में, और ये किसके इक्वल है इसके, और ये किसके इक्वल है इसके, वैल्यू पुट कर दी, हमारा जो प्रूफ था वो आ गया। पार्ट फर्स्ट तो हमारे पास प्रूफ हो गया। अब करते हैं बेटा पार्ट सेकंड। पार्ट सेकंड में देखते हैं, पार्ट सेकंड यहाँ पे हम करेंगे सपोज that, suppose that this. अब हम इस बार ये सपोज करेंगे कि एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, कॉम्यूट कर रहे हैं। प्रूफ क्या करना है, to prove that, to prove that A one A two is self adjoint, कि ये क्या होगा मेरे पास, Self Adjoint. अब बेटा Self Adjoint प्रूफ करने के लिए that is हमें क्या प्रूफ करना होगा यहाँ से, that is कि ए वन ए टू का जो एडजॉइंट होगा वो इक्वल हो जाए ए वन ए टू के, मतलब उसका एडजॉइंट उसी के इक्वल आ जाए। क्लियर? तो मैं ये वाला पार्ट बेटा लेके चल रही हूँ जो मुझे ना हो प्रूफ करना, ये वाला इसके इक्वल प्रूफ करना, तो ये लेके चलूंगी, ये ले आऊंगी। तो मैं यहाँ से लेके चली ए वन ए टू का एडजॉइंट। क्लियर? अब बेटा जैसे कि अभी मैंने बताया था, यहाँ पे आप साइड में लिख सकते हो, यहाँ पे चूंकि टी वन टी टू का अगर मैं एडजॉइंट लेती हूँ तो वो अपोजिट हो जाते हैं और साथ में एडजॉइंट लग जाता है, स्टार लग जाता है। ठीक है, तो सिमिलर, तो इसको क्या लिख सकती हूँ, ए टू ए वन और स्टार लगा दी। Clear? By this property. Clear? अब देखो अभी हमने लेके तो यही चल रहे हैं ना कि ए वन ए टू दोनों Self Adjoint है। अगर Self Adjoint है तो इसका एडजॉइंट इसी के इक्वल और इसका एडजॉइंट इसी के इक्वल, तो ए टू स्टार की जगह क्या लिख सकती हूँ मैं, ए टू, और ए वन स्टार की जगह क्या लिख सकती हूँ, ए वन। क्लियर बेटा?
यहाँ से कोई डाउट? ठीक है, अब बेटा देखो ये चीज़ आ गया मेरे पास यहाँ से, ए वन ए टू का स्टार इक्वल टू हो गया ए टू ए वन, ये मेरे पास आ गया। अब ये बताओ ए टू ए वन किसके इक्वल लेके चल रही हूँ मैं, इसके, तो इसकी जगह मैं ये चीज़ लिख सकती हूँ बेटा। क्यों? क्योंकि बेटा मैं सपोज करके चल रही हूँ कि ये इक्वल है, मतलब एक दूसरे के साथ कॉम्यूट कर रहे हैं, सेल्फ एडजॉइंट मुझे प्रूफ करना था, तो सेल्फ एडजॉइंट के लिए ये चीज़ प्रूफ करनी है, तो ये चीज़ मैं लेके चली। इसको किस तरीके से ओपन करते हैं, जब स्टार ओपन करते हैं, ये वाला एडजॉइंट ओपन करते हैं, इसको पहले इसको बाद में, क्लियर। अब ए टू ए वन मेरे पास दोनों सेल्फ एडजॉइंट है, तो हमें पता है ए वन का स्टार इसके इक्वल होगा और ए टू का भी इसके इक्वल, तो इन दोनों की वैल्यू मैंने पुट कर दी। अब ये मेरे पास कुछ इस तरीके से जो हमने सपोज किया, ये किसके इक्वल है, इसके, तो ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया बेटा, ए वन ए टू का एडजॉइंट। तो यहाँ से ये चीज़ क्लियर हो गया, ए वन ए टू का जो एडजॉइंट है वो उसी के इक्वल आ गया। यहाँ से क्या चीज़ क्लियर होगी कि ए वन ए टू का जो एडजॉइंट है वो उसी के इक्वल आ गया। और जब कभी भी ऐसा होता है हिल्बर्ट स्पेस में तो वो क्या बन जाता है मेरे पास, सेल्फ एडजॉइंट। तो A one A two is self adjoint, clear. तो यहाँ से हमने दोनों पार्ट्स प्रूफ कर दिए। सबसे पहले हमें गिवन था ये, हम लेके पहले ये चले फर्स्ट पार्ट में और प्रूफ कर दिया था ये। अब इस बार ये लेके चले और हमने ए वन ए टू को सेल्फ एडजॉइंट प्रूफ कर दिया, ठीक है बेटा।